दोस्तो आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ किस तरीका से आप फिलिपकार्ट का किसी भी प्रोड़क को ओडर करने के बाद कैसे आप उस प्रोड़क का पेमेंट मेथोड को चेंज कर सकते हैं तो पुरा वीडियो बहुत ज़्यादा इंपोर्टन और बहुत ज़्यादा नॉलिजबल होने वाला है तो पुरा वीडियो को एन तक जरूर देखेगा नमस्का दोस्तो मैं हूँ मीथू, आप देख थेटेख में तो युट्वीब चैनल दोस्तो इस चैनल पर पहली बरायते चैनल के सब्सक्राइब करना ना भूले कि दोस्तो इस चैनल पर और की पर एक पोड़क को ओडर करके रहा हूँ और दोस्तो यह जो product मैं order करके रखा हूँ यह है दोस्तो COD वाला यानि दोस्तो cash on delivery में इस product को आभी करके रखा हूँ लेकिन दोस्तो मैं चाहता हूँ कि आभी यह product का मैं जो payment method इसको change करना चाहता हूँ दोस्तो जैसे कि आपको मालूम है कि मैं इस product COD में करके रखा हूँ यानि cash on delivery में करके रखा हूँ लेकिन दोस्तो इसका payment method को change करने के लिए सबसे पहले आपको एकी चीज़ करना है आपको यह जो दिख रहा है कि pay वाला option इस पर आपको एक बार click करना है हाला कि मैं इस जगह से UPI के थूर में payment करना चाहता हूँ तो मैं कर लिया UPI से select और देखिए नीचे जो option है continue सिर्फ continue बटन पर मुझे click करना है दोस्तो जैसे click करने के बाद आपको सामने और एक चीज़ आ जाता है जैसे कि कौन सा UPI के थूर आप करना चाहते है प्रोडक्त का मैं payment करना चाहते है तो पहली वाला जो कि आभी select है मैं वसी से रहने देता हूँ और आभी नीचे देखिए पेना का option जो आया है इस पर मैं click कर देता हूँ दोस्तों click करने का बाद देखिए कुछ इस तरह के interface आता है आपके सामने और दोस्तों यहां पर आपका UPI ID का जो कि फोर डिजिट का एक पीन है वह आपको डालना होगा तो सिंपिल मैं फोर डिजिट का पीन इस जिएका से डाल लिया हूँ डालने के बाद सिंपिल आपको राइट चिनन पर click करना है click करने का बाद दोस्तों यह जो payment अभी processing में है देखिए थोड़ा देद बाद देखिए यह लिखा के payment successful हो गया है तो दोस्तों जैसे आपना पोड़क के लिए आपने payment कर देंगे तो payment करने के बाद उसके बाद देखिए इस तरह का एक आपको 6 डिजिट का आपको ओटीपी दिया जाएगा ठीकिन तो दोस्तों मैं बता है कि आपके पास एक ओटीपी है वो मुझे देओ तभी आपको दोस्तों यह जो ओटीपी यह आपको बोड़ना है अपना जो डेलिवरी आएगा उसको तब आपको अपना यह पोड़क मिल जाएगा तो इस वीडियो सापको समझ में आई गया कैसे आप फिलिपकर से किसी भी पोड़क और करने के बाद उसका आप कैसे पेमेन मेथट के चेंज करेंगे और अगर कुछ भी अगर सवाल है आपका कुछ भी समझ में नहीं आया तो इस वीडियो का कॉमेंट ब्लक्स आपके लिए खोला है जाके उस जगा से कॉमेंट किजिए मैं आपको रिप्ले द रहाने के भी समझ कि आपके बाद